अरवा चावल का छिलका हमारे बनाने वाले हैं लोहड़ी पर्व के शुभ अवसर पर। देखिए बहुत ही अच्छा दिख रहा है। छिलका हम बना रहे हैं अभी अरवा चावल का। बहुत ही अच्छा रेसिपी है। ये देखिए घोल कर के बनाया जाता है इसको। मेरा बन गया है ये, देखिए तावा में हम डाल दिए, इधर उलट देना है अभी। बढ़िया देखिए उठ गया। वाह, मेरा तैयार हो गया बन के। हेलो दोस्तों, सबको गुड मॉर्निंग। आज भोरे भोरे लोहड़ी पर्व के शुभ अवसर पर हम छिलका और आलू का सब्ज़ी बना रहे हैं दोस्तों। ये माघ मास में अभी है 2023 में पाया गया है आज। आज को है तेरह तारीख को, तेरह जनवरी को मना रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? अच्छे होंगे। देखिए मेरा तुलसी इधर है, हम पिंडा के पास हैं। तो कैसे हों? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और सभी एकदम पूरा अच्छा से मना रहे हैं। देखिए मेरा तुलसी जी है दोस्तों। चलिए अब बनाते हैं हम अरवा चावल किस तरह से फुलाएँगे। देखिए हम चावल को बढ़िया से फुला ली, इसको सूखने दिए हैं थे, जैसे कि कीड़ा उड़ा था सब निकाल दिए हैं, भूसा वूसा। अब हम इसको फूलने के लिए देंगे दोस्तों। तो देखिए मेरा ये फूलने के लिए हम डेगची में पानी ले लिए हैं, देख लिए हैं बढ़िया से कुछ नहीं है। और सभी को हम अभी डाल देंगे फूलने के लिए, बढ़िया से फूल जाएगा ये। तो इसको पहले फूलने से पहले हम धो लेंगे एक बार, क्योंकि ये जो छपलेगा ना भूसा वूसा सब निकल जाएगा चला देने से। तो दोस्तों ये है ना, इसको हम लोग गांव में बंडू कहते हैं। बंडू के शुभ अवसर में रोटी बनता है तेरह को, तो वही रोटी बनाने के लिए जो कोई भी चीज़ का आप बना सकते हो। तो हम छिलका रेसिपी बनाएंगे। देखिए एक घंटा में फूल गया है और इधर मेरा सूप लगा हुआ है, इसमें हम अभी छाक देते हैं बढ़िया से, क्योंकि छाक कर हम इसको मिक्सी में पीसेंगे ना, इसीलिए इसको छाक करके दो घंटा छोड़ देना होगा, तब जाके इसका पानी सब सूखेगा और उसके बाद पिसाएगा। तो दोस्तों देखिए मैं हम अभी सभी को छाक लिए हैं बढ़िया से। वीडियो में एंड तक आप लोग बने रहिए। देखिए हम किस तरह से बना रहे हैं लोहड़ी पर्व के शुभ अवसर पर छिलका रोटी। तो ये भी हम सूखा, इसको सब पानी गिरेगा ना, सूख जाएगा तब थोड़ा सा बढ़िया हो गया है। देखिए सूख के इधर हाथ में नहीं पानी लग रहा है। तो दोस्तों अभी हम इसको पीसने के लिए चलते हैं मिक्सी के जार में।
तो इसको हम हाथ से थोड़ा सा ये ऊपर नीचे कर दिए। इधर देखिए मिक्सी का जार है, इसमें हम भरेंगे और पीस लेंगे। आधा आधा थोड़ा थोड़ा पीसना पड़ेगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा है ना। दो किलो चावल है तो उतना पीसने में तो लेट लगेगा। देखिए इधर मेरा पिसा गया है बढ़िया से। अब इसको हम चालनी से चाल लेंगे क्योंकि छिलका बनाने के लिए चालना पड़ेगा। तो देखिए मेरा इधर चालनी में हम अभी इसको चाल लेते हैं दोस्तों। इसको है ना चालना पड़ेगा, बहुत ही अच्छा से मोटा वाला नहीं देना पड़ेगा, नहीं तो नहीं बनेगा छिलका। देखिए चला गया है मेरा आटा भी, बहुत ही मही पीस दिया। इसी प्रकार से हम सबको पीस लेते हैं। इधर है मेरा सूप में रखा हुआ, सबको पीस लेते। देखिए दोस्तों मेरा पिसा गया है सब। हम यहाँ इसका चिक्कस को है ना दबा के रखेंगे, क्योंकि सूख जाएगा नहीं तो। सुबह को बनाएँगे भोरे भोरे ना, इसलिए। तो दोस्तों मेरा बन गया है अभी, इसको अब हम बढ़िया से पीस दिए हैं। अब आज हम बनाने के लिए जाते हैं। तो इसको पहले हम आलू को सब्ज़ी बनाएँगे। छिलका और आलू का झोर जो होता है ना, बहुत अच्छा लगता है टेस्टी, उसको सिरुआ भी बोलते हैं। तो दोस्तों हम आलू को पहले उबालने के लिए दे देते हैं कुकर में। कुकर में तुरंत उबल जाएगा। देखिए दोस्तों अभी हम कुकर में डाल देते हैं और थोड़ा नमक हम डाल देते हैं, क्योंकि नमक डालने से आलू का टेस्ट भी अच्छा लगता है और इस जल्दी से उबलता सीझता भी है। तो सीझ देखिए हम ढक्कन बंद कर दिए हैं। अभी एक सीटी लगेगा, हो जाएगा। तब तक हम इधर मसाला पीस लेते हैं। मसाला में मिर्चाई, लहसुन लिए हैं और इधर क्या लिए हैं देखिए अभी हम आपको सब मसाला दिखाएँगे दोस्तों, क्योंकि इसमें बहुत सारा मसाला भी देना पड़ता है ना। तो इसके लिए हम गोल जीरा लिए हैं और गोलकी भी ले लिए हैं साथ में, क्योंकि सभी को पीस देंगे। मिक्सी में भी पीस तक सकते थे, मगर उसमें हम नहीं पीसेंगे, क्योंकि सिलोटी में पीसेंगे थोड़ा मसाला चाहिए हमको। देखिए मसाला तैयार हो गया है मेरा, पिसा गया है बढ़िया से। और सबको अभी हम कटोरा में उठा लेते हैं वही जिसमें हम पीस रहे थे उसी में। और इसमें देखिए हल्दी हम डाल दिए हैं या एक चम्मच।
और धनिया है ये पिसी हुई, इसको पीस के रखे थे पहले से, वही वाला है। और ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है। इससे जानते हैं तीखा नहीं होता है, बस सुंदरता के लिए डाला जाता है, इसीलिए हम डाल रहे हैं लाल मिर्च का पाउडर भी। सबको मिला देते हैं बढ़िया से। और मसाला मेरा तैयार हो गया है और हम इधर प्याज भी काट लिए हैं और टमाटर को भी। अब देखते हैं कुकर का कैसा है। देखिए मेरा आलू उबल के एकदम पूरा बढ़िया से हो गया, ठीक सीज गया है। सबको हम निकाल लेंगे कटोरा में, डुब्बा जिसको कहते हैं उसी में निकालेंगे। और निकाल के बढ़िया से हम पहले छोड़ा लेते हैं, क्योंकि कुकर बहुत गर्म है रहता है ना, तो जल जाएँगे, इसलिए हम सबको पहले निकाल लेते हैं, ठंडा होगा। देखिए ठंडा हो गया है दोस्तों, दो मिनट में हम छील लिए हैं और इसको पिचर देंगे थोड़ा थोड़ा। इसको काट भी सकते हैं, मगर कि हम इसको पिचर दे रहे हैं क्योंकि इसका झोर है ना, बनाएँगे इसलिए। और अभी ये बढ़िया से हम सबको पीस लेते हैं, सभी को हो गया है सब। और अब इसमें हम कढ़ाई में तेल डाल देते हैं, दो चम्मच। गरम हो गया है, पचफोरन भी हम डाल दिए हैं दोस्तों। देखिए अब इसमें डालेंगे प्याज। प्याज को पहले भूंज लेंगे, थोड़ा लाल कर लेंगे। प्याज को पहले भूज लेते हैं, थोड़ा सा लाल लाल कर लेंगे, उसके बाद डालेंगे इसमें मसाला हम दोस्तों। तो देखिए अभी सभी को हम डाल देते हैं प्याज को पहले और इसको लाल कर ले रहे हैं बढ़िया से हम। वीडियो में एंड तक आप लोग बने रहिए, देखते जाइए किस तरह से हम बना रहे हैं। अब इसमें हम नमक डालेंगे, लाल हो गया है तो। तो ये डेढ़ चम्मच हम डालें दोस्तों, क्योंकि पहले भी हम नमक डाले थे ना, इसीलिए। और सभी को हम बढ़िया से लाल कर लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे मसाला, जो सब पेस्ट बना के रखे थे ना, वही वाला। अब इसको हम बढ़िया से भूंज लेते हैं पहले मसाला को भी, क्योंकि सब चीज़ें ना तो ज़्यादा कड़वा लगेगा, तीता लगने लगेगा, झाल हो जाएगा ज़्यादा ही, तो नहीं खा पाएँगे ना, इसलिए। तो देखिए मेरा मसाला भुजा के तैयार है। और अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो टमाटर को भी हम भूज लेते हैं पहले बढ़िया से, क्योंकि आलू तो सीझा है, इसीलिए ये टमाटर को भूज लेंगे ना तो सब हो जाएगा बढ़िया से।
तो ये भी भुना गया है मेरा, अब डालते हैं इसमें आलू। देखिए दोस्तों, सभी को हम डाल देंगे बढ़िया से और इसको भी भून लेते हैं पाँच मिनट तक ले। पाँच मिनट के बाद इसमें हम अभी पानी डालने वाले हैं दोस्तों। देखिए भुंजा गया है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है और स्वादिष्ट भी लग रहा है, खुशबू बहुत है। देखिए दोस्तों, हम पानी डाल देते हैं इसमें। इतना ही डालना है जितना हमको चाहिए। झोर बनाएँगे तो थोड़ा और देना होगा ना, इतना में नहीं होगा, इतना तो बचना चाहिए। तो थोड़ा और डबकने के लिए देंगे। तो दोस्तों दे दिए हैं और इसको हम अब ढक्कन से दस मिनट सिझा देंगे, उबाल देंगे, यानी कि डबकाना। तो दोस्तों हम थाली को ढक दिए हैं और इधर हो गया दस मिनट। देखिए किस तरह खदखदा के डबक रहा है और मेरा आलू का झोर बन के तैयार हो गया है दोस्तों। बहुत ही अच्छा दिख रहा है, एकदम खुशबू भी आ रहा है। इसमें गरम मसाला डाल सकते हैं, सब्जी मसाला भी डाल सकते हैं। अब हम देखिए इसको इधर है जो कल चून के रखे थे ना, वही वाला आटा। तो दोस्तों देखिए इसको अभी हम पहले घोर लेंगे बढ़िया से आटा को। तो ये हम इसमें अभी पानी जो डालने वाले हैं ना, ये सुसुम गरम कर लिए हैं हम। तो उतना उतना डालेंगे जितना हमको चाहिए, नहीं तो गीला हो जाएगा, ज़्यादा पातर हो जाएगा तब नहीं बनेगा ना। तो हम मिलाते जाएँगे और पानी डालते जाएँगे। तो मेरा घोर बन के तैयार हो गया है बहुत ही अच्छा से, देखिए। और दिख भी रहा है एकदम सादा सादा, क्योंकि अरवा चावल का है ना। तो दोस्तों हम तावा चढ़ा दिए हैं और इधर तेल हम इसमें घस देते हैं कागज़ से, क्योंकि पत्ता नहीं है मेरा पास सखुआ वाला, इसलिए। तो देखिए बहुत धुआँ धुआँ दिख रहा है ना तावा में, गर्म हो गया है इसका मतलब से। अब हम डालेंगे इसमें चावल का घोर। देखिए इस तरह से छिलका बनाया जाता है दोस्तों। इसको अभी हम पूरा बढ़िया से फैला देंगे और ऊपर से अब ढक्कन कर देते हैं। तो ये गैस से ही पक जाएगा, जो धुआँ भाप जैसा निकलता है ना, उसी से पक जाएगा। देखिए मेरा पक के तैयार हो गया है छिलका और बहुत ही सुंदर दिख रहा है, एकदम सादा सादा प्यारा प्यारा। ये मकर संक्रांति में लोहड़ी पर्व होता है ना, पोंगल वाला, वही के अवसर पर बंडू हम लोग कहते हैं, हमारे यहाँ बंडू कहा जाता है। तो देखिए मेरा छिलका बहुत अच्छा उठ गया है और सुंदर भी दिख रहा है दोस्तों। अब हम इसको फिर से दूसरा हम दे दिए हैं और ये इसको भी पका लेते हैं ढक के।
और मेरा ये छिलका बन के तैयार हो गया है दूसरा भी। तो दोस्तों इसी प्रकार सबको हम बना लेते हैं, बहुत ही सुंदर दिख रहा है। तो दोस्तों अब आज के बस ब्लॉग में भी इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ अगला ब्लॉग में। तब तक के लिए मेरा चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। सभी को बाय।